अचानक से ब्लीडिंग का होना या फिर किसी तरीके के बहुत। Hello My Dear Parents, आज के इस video में हम बात करेंगे कि जब delivery c section यानी कि सिजेरियन के बाद होती है तो आपको कब जो है sambandh banana chahiye, या फिर हम sambandh बनाने के लिए क्यों बोलते हैं कि जो है डिले करना चाहिए, थोड़ा लेट बनाना चाहिए, तो उसका क्या कारण होता है। और अगर आप sambandh बनाते हैं delivery के बाद में पहली बार, तो उस केस में आपको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो video में सारी चीज़ें बिल्कुल details में बताने वाली हूँ। video को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि video आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो सकती है। तो video को शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे कि मेरे आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलते रहें। तो चलिए अब शुरू करते हैं। देखिए, जब c section होता है यानी कि delivery सिजेरियन होती है, तो उस केस में आपकी बॉडी में कट जो है सिर्फ ऊपर से ही नहीं लगा होता है, अंदर से भी आपके कट लगा होता है, और जिसको हील होने में कम से कम पूरे छः महीने का वक्त लगता है। लेकिन हम कुछ टाइम के बाद जो है रिलेशन बना सकते हैं। लेकिन ऐसे क्या कारण होते हैं कि हम एकदम से रिलेशन नहीं बना सकते हैं और जो है हमें कुछ टाइम का जो है गैप रखना होता है। देखिए, तो जब आपकी बॉडी पे प्रेशर पड़ता है तो उससे आपके टाँके खुलने का बहुत ज़्यादा डर होता है और टाँके खुलने की वजह से जो है टाँके पक भी सकते हैं। तो इसलिए मना किया जाता है कि आपको जो है जल्दी से जल्दी sambandh नहीं बनाना है। सेकंड नंबर पे हम बात कर लेते हैं। देखिए my dear friend, जब delivery c section से होती है तो उस टाइम पे जो है आपको लुकिया जो है डिस्चार्ज होता है, यानी कि जो डिस्चार्ज होता है, पहले आपने देखा होगा रेड होता है, रेड में थोड़ा वाइट होता है, फिर जो है इसका शेड चेंज होता है, तो इसे हम लोकिया डिस्चार्ज बोलते हैं। तो उस डिस्चार्ज की वजह से अगर आप उस टाइम पे sambandh बनाते हैं यानी कि आप रिलेशन बनाते हैं, तो उसकी वजह से इन्फेक्शन का बहुत ज़्यादा खतरा होता है, इसलिए भी आपको जो है रिलेशन एकदम से नहीं बनाना चाहिए। तीसरे नंबर पे my dear friends, देखिए my dear friends, जैसे ही delivery होती है तो उसके बाद जो है जो मदर होती है वो बेबी को फीड करती है। तो मदर जब फीड करती है तो उस टाइम पे या उसकी वजह से आप कह सकते हैं कि जो मदर जो योनि होती है यानी कि जो वेजिना होती है वो सूख जाती है, यानी कि उस वेजिना का सूखा होना एक नॉर्मल सी बात है, यानी कि जो नेचुरल लुब्रिकेंट होता है आपके सेक्सुअल प्लेजर के लिए वो उस टाइम पे नहीं होता है, जिसकी वजह से महिला को बहुत ज़्यादा दर्द हो सकता है, परेशानी हो सकती है। इसलिए भी कई बार जो है महिलाएं जो है कंफर्टेबल नहीं होती हैं। तो ये तो मैंने आपके यहाँ पे तीन ऐसी बातें बताई जिस वजह से आपको जो है एकदम से c section के बाद जो है आपको संबंध नहीं बनाना चाहिए। अब हम बात करते हैं my dear friends कि आपको संबंध कब बनाना चाहिए। देखिए my dear friends, normally जो टाइमिंग होता है एक महिला को ज़ीरो से सही होने में जो लगभग लगभग 45 डेज तक काफ़ी हद तक जो महिलाएं हैं वो ठीक हो जाती हैं। बट जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही बताया, पूरी तरीके से सही होने में छः महीने का समय लगता है। तो अगर आप कह सकते हैं कि सिक्स वीक के बाद यानी कि डेढ़ महीना 45 डेज़ के बाद आप जो है संबंध बना सकते हैं, पर उस केस में भी रिस्की रहता है क्योंकि हर महिला जो है 45 डेज़ में एकदम से सही नहीं होती है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आप कम से कम जो है दो महीने का समय लीजिए, उसके बाद आप रिलेशन बनाइए। अगर आप दो महीने के बाद जो है रिलेशन बनाते हैं तो उस केस में भी आपको ये ध्यान रखना है कि my dear friends, जो महिलाएं होती हैं उनको जब बेबी हो जाता है उसके बाद जो है पीठ दर्द, उसके बाद जो है नींद पूरी का ना होना, या फिर आप कह सकते हैं जो महिला होती है उसके अंदर एक चिड़चिड़ापन सा जो है आ जाता है, तो उसकी वजह से भी महिलाएं जो हैं वो संबंध बनाने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं होती हैं। तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि अगर आप इस चीज़ के लिए नहीं रेडी हैं या फिर जो महिला जो आपका पार्टनर है वो इस चीज़ के लिए अगर अभी नहीं रेडी है तो आप उस टाइम पे रिलेशन ना बनाएं। अगर महिला रेडी है और अगर वो कंफर्टेबल फील कर रही है तो आप कम से कम दो महीने बाद जो है रिलेशन बना सकते हैं। अब मैं आपको बता देती हूँ कि अगर आप संबंध बनाते हैं तो आपको कौन सी ऐसी सावधानियाँ हैं जिनको ज़रूर से ज़रूर जो है रखना चाहिए। देखिए my dear friends, जैसे ही आप संबंध बनाते हैं उस टाइम पे आपको ये ध्यान रखना है कि आपको महिला को कभी भी पेट के बल जो है नहीं लेटकर संबंध बनाना है शुरुआत में, क्योंकि इससे आपके टांकों पे जोर पड़ सकता है। अगर आप संबंध बनाते हैं तो अचानक से अगर महिला को अचानक से ब्लीडिंग का होना या फिर किसी तरीके के बहुत ज़्यादा असहनीय दर्द का होना या फिर एकदम से बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज का होना, यानी कि आपको अपनी बॉडी में कुछ अलग सा चेंज नज़र आ रहा है, तो my dear friends आपको ज़रूर से ज़रूर डॉक्टर से कांटेक्ट करना है और उनको बताना है कि मेरे साथ ऐसी प्रॉब्लम हो रही है। एक चीज़ का आपको ध्यान ज़रूर रखना है कि आपको इस गलतफहमी में नहीं रहना है कि आप जो है delivery ke baad अगर आपका पीरियड नहीं आया है तो आप प्रेग्नेंट नहीं हो सकती हैं। तो my dear friends, आप बिल्कुल प्रेग्नेंट हो सकती हैं, तो आप किसी ना किसी बर्थ कंट्रोल का यूज़ करिए और इस चीज़ का भी अनप्लान्ड प्रेगनेंसी से भी बचिए। लास्ट में एक बात कहना चाहूँगी माय डियर फ्रेंड्स कि अगर आपका c section हुआ है उसके बाद अगर आपके टाँके नॉर्मली आसानी से सूख गए थे, यानी कि जैसे भी डॉक्टर ने आपको जो टाइम दिया था उसके बाद आपके टाँके कट गए थे और डॉक्टर ने आपको कह दिया था कि सब कुछ ठीक है, तभी आप उस केस में संबंध बनाएं। इसके अलावा आप एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर लें क्या मैं रिलेशन बना सकती हूँ। सो माय डियर फ्रेंड्स, मैंने आपको यहाँ पे सारी चीज़ें बता दी हैं। अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।